नेक्स्ट हम देखते हैं, व्यवस्थित त्रुटियां जो दृढ़ रहती हैं और एक सर्वेक्षण प्रचालन के प्रदर्शन में नियमित प्रभाव डालती हैं, वो कौन सी त्रुटियां होती हैं आपकी? तो ये आपकी होती है दोषपूर्ण उपकरण यानी कि फॉल्टी इंस्ट्रूमेंट की त्रुटियां होती हैं। त्रुटियां आपकी सर्वे में तीन प्रकार की होती हैं, उपकरण त्रुटियां, प्राकृतिक त्रुटियां और व्यक्तिगत त्रुटियां। तो ये जो आपका था उपकरण त्रुटि थी, डी ऑप्शन यहाँ से आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, यदि इंजीनियर का scale one is to five metre, one centimetre equal to five metre खींचता है तब स्केल का अंश पैमाना वन इस टू एक्स में एक्स का मान क्या होगा, यानी कि एक सेंटीमीटर इक्वल टू फाइव जो मीटर है उसको भी हम स्केल में कन्वर्ट, उसमें आर एफ में कन्वर्ट कर लें तो एक सेंटीमीटर आपका है और फाइव जो मीटर है उसको भी हम सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर तो फाइव मीटर में पाँच सौ सेंटीमीटर, तो one is to five five hundred आ जाएगा। अब हम क्या कर सकते हैं, इसके साथ कंपेयर कर सकते हैं वन इस टू एक्स और ये आपका वन इस टू फाइव हंड्रेड, तो यहाँ से एक्स का मान क्या आ जाएगा, फाइव हंड्रेड आ जाएगा। तो यहाँ से आपका आंसर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक सुव्यवस्थित त्रिकोण का कोई भी कोण, अभी हमने पढ़ा था, तीस डिग्री से कम नहीं होता है। एक सुव्यवस्थित त्रिकोण का कोई भी कोण तीस डिग्री से कम नहीं होता है। यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी आंसर सही होगा, तीस डिग्री से कम नहीं होगा और एक सौ बीस डिग्री से अधिक नहीं होगा, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, समकोणों की जांच करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला यंत्र क्या होता, क्या कहलाता है, कौन से यंत्र का हम प्रयोग करते हैं, कौन से इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करते हैं समकोण की जांच के लिए, तो हम ऑप्टिकल स्क्वायर का प्रयोग करते हैं, प्रकाशीय समकोण दर्शक यंत्र। ऑप्टिकल स्क्वायर का नाम ही है प्रकाशीय समकोण दर्शक यंत्र हिंदी में, तो यहाँ से हम डी ऑप्शन सही आंसर होगा। और भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं जैसे घाट ट्रेसर, लेवलिंग स्टाफ और टारगेट प्रिज्म, तो इसका उपयोग हम दूसरी जगह करते हैं, समकोण की जांच के लिए हम ऑप्टिकल स्क्वायर का प्रयोग करते हैं। डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, उच्च डिग्री परिशुद्धता के रैखीय मापों के लिए सामान्यतः किस प्रकार के फीते का प्रयोग किया जाता है, कौन सा हम फीते यूज करते हैं, कौन सा टेप हम यूज करते हैं, यहाँ से आपको बताना है। बी ऑप्शन से आपका सही आंसर है इनवार फीता या इनवार टेप। उच्च डिग्री परिशुद्धता के रैखीय मापों के लिए सामान्यतः हम इनवार फीता का प्रयोग करते हैं। बी ऑप्शन आपका सही आंसर। यहाँ पर देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सर्वेक्षण कार्य में उच्च परिशुद्ध रैखीय माप के लिए इनवार फीता का प्रयोग किया जाता है। यह मिश्र धातु निकिल एवं इस्पात का बना होता है। ये भी आपसे पूछा जाता है कि ये किससे बना होता है, तो ये आपका निकिल व इस्पात से बना होता है। इसका तापीय प्रसार गुणांक बहुत कम होता है। यह विशेष कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है। यह तीस से सौ मीटर की लंबाई में उपलब्ध है। तो मुख्य जो भी आपके शुद्ध उच्च परिशुद्ध माप के लिए हम प्रयोग करते हैं जिस फीते का, तो आपका इनवार फीता होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, कुल स्टेशन यानी कि टोटल स्टेशन सर्वेक्षण नोट और कुल स्टेशन सर्वेक्षण नोट और अवलोकन को हम किसमें रिकॉर्ड किए जाते हैं, किसमें इसको रिकॉर्ड करते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, इलेक्ट्रॉनिक नोटबुक में। इलेक्ट्रॉनिक नोटबुक में हम रिकॉर्ड करते हैं टोटल स्टेशन सर्वेक्षण नोट और अवलोकन को हम इलेक्ट्रॉनिक नोटबुक में रिकॉर्ड करते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं रिजुरेशन। रिजुरेशन आपका रेंजिंग की ही हिंदी है, आप यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा। रिजुरेशन किसकी प्रक्रिया है ये आपको बताना है। यहाँ से ए ऑप्शन आपका सही आंसर है, एक सीधी रेखा पर मध्यवर्ती बिंदुओं को अंकित करना, यही आपका रिजुरेशन इसकी प्रक्रिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रत्यक्ष रेंजिंग तभी संभव है जब अंत स्टेशन क्या हो। अंत स्टेशन के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ पर चार ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, परस्पर देखे जाने योग्य दूरी पर हो। जो प्रत्यक्ष रेंजिंग हम डायरेक्ट रेंजिंग करते हैं ये तभी संभव है जब अंत स्टेशन जो आपका लास्ट का स्टेशन हो आपको दिखाई दे, तभी हम ये कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं एक प्रकाशीय गुनिया में क्षितिज कांच और इंडेक्स कांच के बीच प्रतिच्छेदन कोण होता है, ये भी आपसे पूछा जाता है, 45 डिग्री ये होता है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। ये क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो जो पर, आपके यहाँ पर देखिए प्रकाशीय गुनिया में क्षितिज कांच और इंडेक्स कांच के बीच प्रतिच्छेदन का जो कोण होता है वो आपका 45 डिग्री होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं त्रिकोणीय सर्वेक्षण के लिए कौन सा आदर्श चित्र नहीं है। त्रिकोणीय सर्वेक्षण के लिए कौन सा जो है आदर्श चित्र नहीं है, तो जो बी ऑप्शन है ये आपका नहीं है कि त्रिभुज जिसका एक कोण 25 डिग्री हो, इसमें जो लिमिट है आपकी 30 से 120 डिग्री के बीच में है और यहाँ पर दिया गया है कि त्रिभुज जिसका एक कोण 25 डिग्री हो, तो ये आपका नहीं है आदर्श चित्र में। नेक्स्ट हम देखते हैं एक सर्वेक्षक एक प्रोजेक्ट के सर्वेक्षण के दौरान एक गलती करता है जो कि उसकी बुद्धिमत्ता एवं परखने की क्षमता पर निर्भर होता है। किस प्रकार की त्रुटि सर्वेक्षक करता है, ये त्रुटि कौन सी हो सकती है? यहाँ से बी ऑप्शन आपका सही आंसर है, रैंडम एरर्स यादृच्छिक त्रुटियां। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। देखिए वह सर्वेक्षण जो प्रोजेक्ट के सर्वेक्षण के दौरान एक गलती करता है जो कि उसके बुद्धिमत्ता एवं परखने की क्षमता पर निर्भर करता है। सर्वेक्षक द्वारा की गई इस प्रकार की त्रुटि को हम अक्रमिक अथवा यादृच्छिक त्रुटि या मानवीय भूलें यानी कि रैंडम एरर कह सकते हैं। सामान्यतः सर्वेक्षण कार्य में निम्न त्रुटियां होती है, इंस्ट्रूमेंटल, पर्सनल और आपके नेचुरल, तीन प्रकार के एरर आपके होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं रेंजिंग राड की लंबाई निम्नलिखित होनी चाहिए। जो रेंजिंग राड होती है उसकी लंबाई आपकी 2 से 3 मीटर होती है। यहाँ से बी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। जो रेंजिंग राड आपकी होती है जो हम यूज करते हैं रेंजिंग के लिए उसकी लंबाई आपकी 2 से 3 मीटर होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं एक ढलान के समानांतर मापित बिंदुओं के बीच की दूरी 428 मीटर है। यदि सतह में अंतर बासठ मीटर है तो उनके बीच की क्षैतिज दूरी है। आपका समानांतर मापित बिंदुओं के बीच की दूरी आपकी दिया गया है 428 मीटर। ऐसे में एक फिगर बना लिए और ये दूरी आपकी 428 मीटर दी गई है। यदि सतह में अंतर, ये जो सतह में अंतर है आपका बासठ मीटर है, तो ये दूरी आपको बतानी है क्षैतिज दूरी। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। आपका यहाँ पर कर्ण का मान पता है, यहाँ पर लंब का मान पता है, तो आधार का मान हम निकाल सकते हैं आसानी से। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे पाइथागोरस प्रमेय से A C square under root B C square minus A B square. इसमें से हम क्या करेंगे, बी सी में से ए ए बी को हम घटा देंगे यहाँ से, तो यहाँ से आपका ए सी का मान आ जाएगा चार सौ तेईस दशमलव चार आठ मीटर, ये आपकी क्षैतिज दूरी है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्न उपकरणों में से समानता किसका उपयोग आधार रेखा मापन में किया जाता है? कौन से उपकरण का प्रयोग हम बेस लाइन को मापने में करते हैं? तो यहाँ से डी ऑप्शन आपका सही आंसर है, इनवार टेप का। इनवार टेप का प्रयोग करते हैं हम आधार रेखा के मापन में। देखिए, अधिक परिशुद्धता नाप के लिए इनवार टेप का उपयोग किया जाता है। आधार रेखा बड़ी शुद्धता से नापी जाती है, अतः इसको इसके लिए इनवार टेप का प्रयोग करेंगे। जो भी परिशुद्ध मान लेने होते हैं हमको, तो हम इनवार टेप से ही उस उसको मेजर करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, जब अवरोध के चारों ओर श्रृंखला ले जाना संभव नहीं होता है तब निम्न चित्र के लिए सूत्र बनाइए। जब अवरोध के चारों ओर आपका जो चेन होता है वो ले जाना संभव नहीं होता है तो हम कौन सा सूत्र प्रयोग कर सकते हैं? तो यहाँ पर देखिए, ये सी जो ऑप्शन है ये सही है, A C equal to under root B C square minus A B square. जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई अवरोध है और इसके चारों ओर हम चेन नहीं ले जा सकते, तो हम कौन सा फार्मूला यूज कर सकते हैं? ये वाला यूज कर सकते हैं, A C A C equal to under root B C square minus A B square. यानी कि जो ए सी का मान आपको निकालना है, बी सी में से हम ए बी को घटा देंगे तो ये वाला मान हमको मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम ये जो पाइथागोरस प्रमेय था उसी के अकॉर्डिंग है ये, तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक अच्छी स्थिति वाला त्रिभुज प्राप्त करने के लिए उसका कोई भी कोण किससे कम नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन आपके देखिए बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, एमपी सब इंजीनियर में, SSC JE में, उत्तराखंड कंबाइंड स्टेट एई में और उत्तराखंड जेई में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, लगभग सारे एग्जाम में मिल जाते हैं देखने को। तो जो आपसे बताए गए तीस डिग्री से कम नहीं और 120 डिग्री से अधिक नहीं, तो ये आप याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए डी ऑप्शन आपका सही आंसर है तीस डिग्री। तीस डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और 120 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। इसकी लिमिट है तीस से 120। नेक्स्ट हम देखते हैं, गंटर जरीब को किसके रूप में भी जाना जाता है? गंटर जरीब का एक दूसरा नाम क्या है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ से सर्वेयर यानी सर्वेयर चेन या सर्वेक्षक की जरीब, गंटर जरीब को हम सर्वे सर्वेयर की चेन के नाम से जानते हैं, यानी कि सर्वेक्षक की जरीब के नाम से भी जानते हैं। यहाँ से सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। ये जरीब से रिलेटेड भी जो आपके अलग अलग पॉइंट है, यानी कि कितने प्रकार की जरीब होती है, उनकी लंबाई क्या होती है, तो ये सारी चीज़ें पूछी जाती है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे आगे जो भी क्वेश्चन आपके मिलेंगे। देखिए गंटर जरीब आपकी छियासठ फुट लंबी होती है, इसकी लंबाई आपकी छियासठ फुट होती है, इसमें सौ कड़ियाँ होती हैं। तो छियासठ फुट लंबाई है, सौ कड़ी है, तो एक कड़ी की लंबाई आप खुद पता कर सकते हैं zero point six six feet होगी या seven point nine two inch होती है। इस जरीब की सहायता से मील, फरलांग तथा एकड़ क्षेत्रफल में भूमि को मापा जाता है। यह सर्वेक्षण जरीब यानी कि सर्वेयर चेन के नाम से भी जानी जाती है। जो गंटर जरीब है उसको हम सर्वेयर चेन के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, वह पुस्तिका जिसमें जरीब या टेप की मापों को प्रविष्ट किया था क्या कहलाता है। जरीब या टेप की जो माप है उस इसको हम प्रयोग कर लिखते हैं, उसमें फिल करते हैं, तो वो हमारा क्या कहलाता है, फील्ड बुक कहलाता है, क्षेत्र पुस्तिका कहलाती है। वह पुस्तिका जिसमें जरीब या टेप की मापों को हम प्रविष्ट करते हैं वो हमारी फील्ड बुक कहलाती है। ए ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, रेखा को पंक्तिबद्ध करते हुए सर्वेक्षण कार्य के दौरान सर्वेक्षक द्वारा तेजी से दाएं हाथ को हिलाकर दिए गए संकेत पर सहायक के द्वारा निम्न कार्य किया जाता है। जो आपके साइन होते हैं उससे भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ से यही पूछ रहा है आपका, यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा, तेजी से दाईं ओर मुड़ना। देखिए रेखा को पंक्तिबद्ध करते हुए सर्वेक्षण कार्य के दौरान सर्वेक्षक द्वारा तेजी से दाएं हाथ को हिलाकर दिए गए संकेत का मतलब क्या है कि तेजी से दाईं ओर मुड़ना। नेक्स्ट हम और भी जो सिंबल है उसको देखेंगे। आरेखन कार्य में हस्त संकेत के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। ये सर्वेक्षक द्वारा संकेत है और सहायक के लिए निर्देश है। देखिए क्या किसका क्या मतलब होता है। पहला आपका दिया है दाएं भुजा फैलाकर तेजी से हिलाना, इसका मतलब है अपने बाईं ओर तेजी से चलो। दूसरा आपका है दाएं भुजा फैलाकर धीरे धीरे से हिलाना, अपने बाईं ओर धीरे धीरे चलो। फिर आपका है दाएं भुजा पूर्ण फैला देना, यानी कि अपने बाईं ओर चलते रहो। फिर आपका है बाएं भुजा ऊपर के दाईं ओर फैलाना, यानी कि दंड को अपने बाएं गाड़ दो। दोनों भुजाएं सिर से ऊपर उठाकर नीचे लाना, यानी कि आरेखन सही है। और फिर आपका लास्ट है दोनों भुजाएं सामने फैलाकर शीघ्रता से नीचे लाना, यानी कि आरेखन दंड को वहीं गाड़ दो। यहाँ ये सारे सिंबल आपके थे, इसका मतलब आपको समझना जरूरी है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रकाशीय गुनिया निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है। ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये देखिए बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। U P R B N L, M P sub engineer, S S C J E, D M R C, Haryana S S C J E. तो ये आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रकाशीय गुनिया निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये आपका दोहरे परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित होता है। अपवर्तन नहीं, दोहरे परावर्तन यानी कि डबल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर आधारित होता है। डी ऑप्शन आपका सही आंसर है, दोहरा परावर्तन, जो प्रकाशीय गुनिया आपका दोहरे परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित होता है।
इससे हम क्या करते हैं, प्रकाशीय गुनिया से सर्वेक्षण रेखा पर अधिक प्रचुरता से समकोण डाले जाते हैं। इससे हम समकोण डालते हैं और ये आपका दोहरे परावर्तन पर आधारित होता है। आज का हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इसी की सीरीज देखेंगे Chain Survey की और भी क्वेश्चन है। एक चेन या टेप सर्वेक्षण में झोल की वजह से सुधार लागू करते समय निम्नलिखित में से कौन सी आकृतियों का अनुसरण किया जाता है? आकृति पूछा जा रहा है आपसे, तो झोल की वजह से जो सुधार होता है उसमें आपकी जो आकृति होती है परवलय होती है, पैराबोलिक होती है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। यहाँ पर देखिए झोल की वजह से जो सुधार होता है ये आकृति आपकी बनती है परवलय की, पैराबोलिक बनती है। और झोल का जो इसका फार्मूला होता है ये भी आपके किसी किसी एग्जाम में पूछ लिया था, तो C S equal to W square L upon चौबीस पी स्क्वायर। तो इस तरीके से और भी क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।